Jeevan Utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। बिलासपुर के जाबाज बुद्धि सिंह को मिले एक साथ दो पुलिस पदक, केंद्रीय राज्य मंत्री द्वारा किया सम्मानित। कोटगांव निवासी सीआरपीएफ में सिपाही बुद्धि सिंह को वीरता के लिए एक साथ दो पुलिस पदकों से नवाजा गया। सीआरपीएफ के ऑफिसर ट्रेनिंग सेंटर गुरुग्राम में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने उन्हें 19 मार्च 2021 को सम्मानित किया। दो अलग अलग ऑपरेशन में पांच आतंकवादियों को ढेर करने के लिए बुद्धि सिंह को यह सम्मान दिया गया। इससे पहले भी उन्होंने 19 मार्च 2019 को एक पदक मिल चुका है। उन्होंने उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने उन्हें सम्मानित किया था। बिलासपुर के इस जांबाज सिपाही को तीसरी बार पुलिस पदक से नवाजा गया। हिमाचल में दो बच्चों की मां ने सेना के जवान पर लगाया दुष्कर्म का आरोप, पुलिस ने दर्ज किया मामला। जिला कांगड़ा में एक महिला द्वारा अपने पति को तलाक देने के बाद अपने प्रेमी के साथ भागने का प्लान किया गया था, लेकिन महिला ने प्रेमी के साथ शादी न करने के बजाय प्रेमी के खिलाफ दुष्कर्म का मामला दर्ज कर दिया। दो बच्चों की मां महिला की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि पुलिस थाना डमटाल में पठानकोट की रहने वाली एक महिला ने जब थाने में शिकायत दर्ज कराई कि उसका प्रेमी आरोपी जम्मू कश्मीर से सेना में कार्यरत है। बद्दी में मीना सर कटी डेड बॉडी। बद्दी के बिलावाली गांव के समीप मिले महिला के कटे सिर के बाद अब साथ ही लगती कैलाश विहार कॉलोनी से धड़ बरामद किया है। इसकी सूचना सफाई कर्मचारी ने पुलिस को दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच शुरू कर दी है। धड़ को पोस्टमार्टम के लिए आईजीएमसी शिमला भेज दिया गया है। जानकारी के अनुसार पांच दिन पहले बिलावाली के समीप एक महिला का कटा सर मिला था। यह सिर गांव के साथ ही कूड़े के ढेर में फेंका हुआ था। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। इसके बाद पुलिस ने सिर को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी। अब पांच दिन के बाद साथ लगते कैलाश विहार में एक भवन के समीप बोरी में महिला का धड़ मिला है। हिमाचल प्रदेश पुलिस द्वारा भर्ती का आयोजन। हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग पुलिस कांस्टेबल की भर्ती का आयोजन करने जा रहा है। शीघ्र ही भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ऐसे में हिमाचल प्रदेश पुलिस मुख्यालय की तरफ से इच्छुक उम्मीदवारों को तैयार रहने की सलाह दी है। पुलिस विभाग में पुरुष कांस्टेबल नौ सौ छिहत्तर, महिला कांस्टेबल दो सौ सड़सठ और कांस्टेबल चालक में इक्यानवे पद भरे जाएंगे। इनमें कुल तेरह सौ चौंतीस पद भरे जाएंगे। गौर रहे कि पुलिस भर्ती में होने के लिए ग्राउंड टेस्ट सहित लिखित परीक्षा होती है। ऐसे में उम्मीदवारों को अभी से तैयारियां करनी होंगी ताकि इस टेस्ट को उत्तीर्ण कर सकें। अवैध खनन करने वालों पर सरकार ने कसा शिकंजा। प्रशासन के आदेशों के बाद सुंडला, कोटी और कंदला में अवैध खनन माफिया पर शिकंजा कस दिया गया है। संयुक्त टीम ने नदी और खड्डों के तटों की ओर जाने वाली सड़कों को बंद करवा दिया है। शनिवार को टीम ने पांच अवैध सड़कों को बंद करवाया।
इन सड़कों के माध्यम से खनन माफिया सुनला नदी के किनारे अवैध खनन करता था। मामले की सूचना मिलते ही प्रशासन ने तीव्र कार्रवाई करते हुए संयुक्त टीम को आदेश दे दिए। इसके बाद अवैध सड़कों को बंद करवा दिया गया। कोरोना को लेकर सीएम जयराम ने अधिकारियों को जारी किए निर्देश। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि सभी फील्ड अधिकारियों को कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए अपनाए जाने वाले विभिन्न कदमों की जानकारी है। उन्हें ये निश्चित करना चाहिए कि ऐसे सभी सामाजिक समारोह पर प्रतिबंध लगाएं जहां लोग उचित परस्पर दूरी बनाकर नहीं रख रहे हैं। जिन क्षेत्रों में Covid 19 के मामले तेजी से बढ़े हैं, वहां लोगों के टीकाकरण पर विशेष ध्यान दिया जाए। चिंतपूर्णी मंदिर में श्रद्धालुओं व दुकानदारों के मास्क न पहनने पर पुलिस ने काटे चालान। शक्तिपीठ चिंतपूर्णी में डीसी के आदेश के बाद बाजार में बिना मास्क घूम रहे श्रद्धालुओं पर कड़ी कार्रवाई। कार्यकारी मंदिर अधिकारी अभिषेक भास्कर ने चिंतपूर्णी पुलिस को साथ लेकर चिंतपूर्णी बाजार का पैदल निरीक्षण किया। उन्होंने देखा कि कोरोना संक्रमण के केस बढ़ने के बाद भी श्रद्धालु सुधर नहीं रहे हैं। कई श्रद्धालु बिना मास्क के बाजार में घूमते हुए दिखाई दिए। कई दुकानदार भी लापरवाह बनकर बिना मास्क के दुकानों में बैठे थे। छोटी काशी मंडी में इस बार भी नहीं होगा होली महोत्सव। कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे के चलते छोटी काशी मंडी में इस बार भी होली महोत्सव नहीं होगा। प्रशासन ने होली महोत्सव के आयोजन पर रोक लगा दी है। धार्मिक परंपरा निभाने के लिए सिर्फ राज देवता माध्योराय की शोभा यात्रा बाबा भूतनाथ मंदिर तक निकलेगी। छोटी काशी का होली महोत्सव पूरे प्रदेश में विख्यात है। महोत्सव में हजारों लोग उमड़ते हैं। सेरी मंच पर डीजे के धुन पर नाचते गाते एक दूसरे को गुलाल लगा जश्न मनाया जाता है। पिछले साल भी कोरोना वायरस की आशंका को देखते हुए आयोजन नहीं हुआ था। अराजपत्रित कर्मचारी सेवाएं महासंघ के निशाने पर जयराम सरकार। सिरमौर जिला मुख्यालय नाहन में अराजपत्रित कर्मचारी सेवाएं महासंघ के राज्य अध्यक्ष विनोद कुमार ने कहा कि चुनाव के दौरान कई वायदे कर्मचारियों से किए गए थे, जो जयराम सरकार सत्ता में आने के बाद भूल गई। कर्मचारी नेताओं का कहना है कि जयराम सरकार को सत्ता में लाने में और पूर्व सरकार को सत्ता से बाहर करने में कर्मचारियों की अहम भूमिका रही थी।
हिमाचल प्रदेश राजपत्रित कर्मचारी सेवाएं महासंघ ने बार बार सरकार से ये आग्रह किया है, मुख्यमंत्री जी से आग्रह किया है कि सत्ता में आने के लिए जो आपको समर्थन कर्मचारियों का मिला है और आपने सत्ता में आने के लिए जो कर्मचारियों से वादे किए हैं और पूर्व सरकार को जब सत्ता से बाहर कर्मचारियों के द्वारा हुआ और आपसे उम्मीदें थी, परंतु वर्तमान में पिछले चार साल का लगभग कार्यकाल इस सरकार का होने जा रहा है, वो उम्मीदों पर सरकार ने अभी तक तो पानी फेर दिया है।
हम सरकार से गुजारिश करते हैं कि आप कर्मचारियों की आर्थिक मांगों के ऊपर ढिलमुल रवैया ना अपनाएं और पे कमीशन की रिपोर्ट को प्रदेश का कर्मचारी बहुत सालों से इंतजार कर रहा है। आप आर्थिक तंगी का रोना ना रोएं। प्रदेश के अगर करोड़ों में आपके जो निगम है, बोर्ड हैं, घाटे में हैं और सरकार कहती है कि हमारी राजनीतिक मजबूरी है उनमें नियुक्तियां करना, तो ये कर्मचारियों की और महासंघ की भी मजबूरी है कि हम अपनी मांगों को, अपने अधिकारों को के, के पर आवाज उठाएं और सरकार अगर उसमें इस प्रकार का नकारात्मक रवैया अपनाएगी तो उसको लेकर कर्मचारी और महासंघ सरकार के खिलाफ कोई भी कड़ा कदम लेंगे। ये सरकार को मान के चलना चाहिए। आप दबाव की राजनीति करके सरकार ये ना समझे कि कर्मचारी भयभीत हो जाता है। वो अपने केवल जो उसके एक वैधानिक अधिकार हैं, कुछ फालतू नहीं मांगा जाता है। सरकार को हमेशा कर्मचारियों ने समर्थन किया है, चाहे वो कोरोना संकट काल, कोरोना का संकट हो या कोई और परिस्थितियां हो।
सुजानपुर मेले पर लगी रोक, होगी सिर्फ पूजा अर्चना। चार दिवसीय राष्ट्रीय स्तर सुजानपुर होली उत्सव की तैयारियों पर शनिवार को ब्रेक लग गई। प्रदेश सरकार के मेलों पर रोक के आदेशों के बाद शनिवार को सुजानपुर मेला उत्सव कमेटी ने मेले के आयोजन को रद्द करने का निर्णय लिया है। अब सिर्फ प्राचीन रीति रिवाज से मुरली मनोहर मंदिर में पूजा अर्चना के साथ मेले की रस्में निभाई जाएंगी। राष्ट्रीय स्तरीय उत्सव को रद्द करने के निर्णय के साथ ही उत्सव के करीब एक माह से चल रही सभी तैयारियां धराशायी हो गई। आज की 10 बड़ी खबरों के साथ आपसे विदा लेते हैं। कल रात साढ़े आठ बजे फिर हिमाचल प्रदेश की दिन भर की 10 बड़ी खबरों के साथ इसी तरह आपसे मिलेंगे। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मिलते रहे हिमाचल प्रदेश के सभी अपडेट। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।